मित्रों, जैसे सूखे के बाद मानसून आ जाना, चाय पीने के बाद प्रेशर आना और पुजारा के बाद कोहली का आना, वैसे ही कंटेंट के बाद एआई कंटेंट का जमाना है भाई। आना तो था ही। एआई के आ जाने के बाद लगभग 110 परसेंट की ग्रोथ हुई है इस इंडस्ट्री के अंदर पिछले एक साल में। लेकिन पिछले दो से तीन महीनों में नए टूल्स मार्केट में आए हैं और ट्रेंड भी हो गए क्योंकि वो कंटेंट क्रिएटर्स की कुछ ऐसे मदद कर रहे हैं जैसे पुराने वाले मेहता साहब जेठालाल की। तो आओ देखें ये टूल्स कैसे मदद करते हैं आपकी पैसिव इनकम को जनरेट करने के लिए।
The person you are trying to call is currently busy.
Number पांच पे आता है स्पेशली यूट्यूब क्रिएटर्स के लिए। जरा इस थंबनेल पे गौर कीजिए, कौन है ये व्यक्ति? तीन सेकंड है आपके पास। सही जवाब मिस्टर बीस्ट। और ये mister who is the boss. और फिर ये, हाँ हाँ किसका है, कौन है ये? और यूट्यूब ये खुद कहता है कि थंबनेल और टाइटल्स आपके सीटीआर बढ़ाने में मदद करता है। ये तो हम बहुत सालों से यूट्यूब गुरुज इसी पे लेक्चर दे रहे हैं, लेकिन यूट्यूब स्टूडियो पे अगर आप जाएंगे अपने डैशबोर्ड में तो वो भी यही बताएगा, क्योंकि यही सच है। तो वहां मिस्टर हुज द बॉस जैसे क्रिएटर्स जो हैं अब एआई का यूज करने लगे हैं अपने थंबनेल्स के अंदर, जिससे टाइम बचता है और भाई ऐसे थंबनेल्स देखने को मिल जाते हैं। जैसे इस टूल का नाम है थंबली, हिंदी में बोले तो लाइक कर दो। आओ स्टेप्स में समझते हैं इससे कैसे हम ऐसे थंबनेल्स बना सकते हैं। बस ज्यादा कुछ नहीं, थंबली पे जाओ, एआई को बताओ कि बनाना क्या है आपको। जैसे यहाँ पर एग्जांपल के तौर पे 20 मीटर की हमें लीगो बिल्डिंग बनानी है। स्टेप थ्री, गेट स्टार्टेड पे क्लिक करो और डिटेल में आप बता सकते हैं कि थंबनेल में क्या शो करना है, वो बता दिया। उसके बाद आप अपनी नीश सिलेक्ट कीजिए कि किस नीश के ऊपर आपका ये थंबनेल मैच करेगा। कंटिन्यू पे क्लिक करो और थंबनेल के टेम्पलेट्स तैयार। अब चूज करो कि कौन सा टेम्पलेट आपको चाहिए अपने थंबनेल के लिए। उसके बाद चूज करके सीधा कंटिन्यू पे क्लिक कर दो। अब यहाँ अपनी इमेज या किसी ऑब्जेक्ट की इमेज आपको प्लेस करनी हो अपने थंबनेल के अंदर तो उसे चूज कर लो, और जो भी एलिमेंट्स और इमेजेस आपने सिलेक्ट किए हैं उसके बारे में जो भी सोच रहे हो वो बता दो। जैसे कि इसका कलर क्या होना चाहिए थंबनेल का, टेक्स्ट के अंदर फॉन्ट क्या होना चाहिए या स्टाइल क्या होना चाहिए, वो सिलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक कर दो और चाय पीने जाओ। और आपके क्लिक बेट थंबनेल्स तैयार हैं। थंबली बताता है कि उनके जो एआई मॉडल्स हैं वो यूट्यूबर्स के जो बेस्ट थंबनेल्स हैं उनके डेटा को एनालाइज करके बनाया जाता है। लेकिन अगर आपको ये यूज करना है तो आपको वेट लिस्ट को ज्वाइन करना पड़ेगा, और वैसे अभी ये फ्री है। अब आपका थंबनेल तो बन गया, लेकिन वो छोड़ो भाई। अब मैंने एक ईमेल लिखा था, मैंने जीपीटी से लिखवा लिया, अरे वो भी छोड़ो, मिड जर्नी का एक प्रॉम्प्ट मैंने इतना बढ़िया बनाया था, अब वो उसकी फोटो भी बढ़िया आई थी, मैंने कहा यार चलो काम आ जाएगा कहीं प्रॉम्प्ट। अब वो प्रॉम्प्ट मैं भूल गया हूँ। साले एक तो इतनी अच्छी फोटो जनरेट हुई थी ऐसे पेड़ की, अब मैं उसका प्रॉम्प्ट ही भूल गया हूँ। क्यों, आपके साथ कभी हुआ है ऐसा? प्रॉम्प्ट लिखा हो, रिजल्ट मिल गया उस प्रॉम्प्ट से, लेकिन वो प्रॉम्प्ट क्या था, कैसा था, अब पता नहीं। अब एक दूसरा क्लाइंट आया है, अगर वही प्रॉम्प्ट होता तो मैं वही दूसरा नाम लिख के वो प्रॉम्प्ट कॉपी करता और वही रिजल्ट मुझे मिल जाता। अब उसके लिए एक नया रिजल्ट बनाओ, नया प्रॉम्प्ट बनाओ। मेजरली अब जो कंपनीज है इंडिया के अंदर वो चैट जीपीटी, मिड जर्नी जैसे सॉफ्टवेयर या जास्पर एआई जैसे टूल्स का इस्तेमाल करने लगी हैं अपने कंटेंट्स में, अपने कॉपीराइटिंग में और ईमेल ऑटोमेशन में भी। अब इंडियन कंपनीज अगर ai tools के साथ काम कर रही हैं तो उन्हें एक्सेसिव मात्रा में जो है अपने प्रॉम्प्ट्स डालने पड़ते हैं। प्रॉम्प्ट्स का मतलब वो लैंग्वेज जो एआई समझता है, लेकिन हमारे लिए तो वो ह्यूमन ही रहती है। जैसे हम चैट करते हैं वैसे ही हम चैट करेंगे, लेकिन एआई समझ लेगा। और वो भी अपने आप में एक कला बन चुकी है जो कभी-कभी टाइम की बहुत बर्बादी करता है। हाँ, अगर आदि पुरुष की कंट्रोवर्सी से बोर हो गए हो तो ये भी कर सकते हैं। प्रॉम्प्ट्स ड्राइव एआई एक ऐसा टूल है जो आपके प्रॉम्प्ट्स को मैनेज ही नहीं बल्कि एक्शनेबल टूल्स के अंदर कन्वर्ट कर देगा आपके प्रॉम्प्ट्स को। जैसे मैं जीपीटी में गया, अब मुझे प्रॉम्प्ट पता नहीं है कि मैंने क्या डाला था, लेकिन उससे मुझे रिजल्ट मिल गए थे। और अगर चैट हिस्ट्री ढूंढने जाऊंगा तो बेहोश हो जाऊंगा। इससे बढ़िया एक क्लिक में मैं मेरे प्रॉम्प्ट्स को उसी साइट पे एग्जीक्यूट कर देता हूँ इस टूल के डेटाबेस से। ये जो टूल है वो मेरे प्रॉम्प्ट्स का एक डेटाबेस तैयार कर देगा और जब भी मुझे यूज करना होगा किसी भी एआई टूल का प्रॉम्प्ट वो इसके अंदर मुझे मिल जाएगा। अगर आप टीम में काम करते हैं तो हो गया आपका कल्याण। चार लोग अलग काम कर रहे हैं एक रिजल्ट पाने के लिए अलग-अलग प्रॉम्प्ट्स डाल के, और फिर वही चार लोग कहेंगे कि काम ऐसा करो कि एआई भी ना कर पाए। तो ये टूल जो है आपके प्रॉम्प्ट्स के डेटाबेस को एक लिंक में कन्वर्ट कर देता है जो आप शेयर कर सकते हैं अपने टीम मेंबर्स के साथ, और आपके प्रॉम्प्ट्स को ये फिल इन द ब्लैंक्स में कन्वर्ट कर देता है। एग्जाम्पल दे रहा हूँ, जैसे स्कूल में हम करते थे कि खाली स्थान भरो, वैसे ही अगर कोई नया क्लाइंट आया और आपको नया प्रोजेक्ट बनाना पड़ा, लेकिन आपको प्रॉम्प्ट वही चाहिए, बस नाम अलग करना है और रिजल्ट सेम चाहिए, तो बस फिलिंग द ब्लैंक्स में उस नए क्लाइंट या प्रोजेक्ट का नाम डालो, प्रॉम्प्ट वही रहेगा लेकिन रिजल्ट्स आपको नए क्लाइंट के प्रोजेक्ट के हिसाब से मिलेंगे। और फिर इन्हीं प्रॉम्प्ट्स को आप प्रॉम्प्ट्स एआई जैसे मार्केट प्लेस के अंदर बेच सकते हैं या खुद का ही इंस्टाग्राम प्रॉम्प्ट पेज बना के एजुकेट कर सकते हैं लोगों को, और जिनको जरूरत है वो आपके इंस्टाग्राम से ही मांग लेंगे या आप उनके लिए प्रोजेक्ट्स ले सकते हैं। वैसे ये टूल फ्री है। फ्री से याद आया कि यार सबटाइटल बनाने वाले भी फ्री में कहाँ मिलते हैं यूट्यूब कंटेंट के लिए। सबटाइटल लगाओ, सबटाइटल लगाओ, क्योंकि सिर्फ इस एक प्रैक्टिस से आप अपने 92% चांसेस बढ़ा लेते हैं कि ऑडियंस आपको ढूंढ पाएगी बेहतर और जल्दी। इसका मैं खुद एक एग्जांपल हूं। हमने हाल ही के समय में एक साल के अंदर जब सबटाइटल लॉन्च करना चालू किए हैं तो बूस्ट देखने को मिला है, और ये बिल्कुल जेन्युइन बात है। और जो ऑडियंस है वो अलग-अलग रीजन्स में मिले, वो चांसेस क्रिएट करता है सबटाइटल। एग्जाम्पल के तौर पे हिंदी कंटेंट को अगर कोई तमिल और तेलुगु में देख रहा है तो आपने अपना काम कर दिया। अगर दिल्ली मेट्रो में बिना ईयरफोन के कोई आपके वीडियो देख रहा है तो आपने अपना काम कर दिया। वो लोग जो सुन नहीं सकते लेकिन महसूस कर सकते हैं आपकी वीडियोस को, तो आपने अपना काम कर दिया। लेकिन ये काम आपके टाइम मैनेजमेंट के लगा देगा, और अगर टाइम की चिंता खत्म होगी तो पैसे की चिंता बढ़ जाएगी, समझ गए ना। ऐसे में काम आता है dubverse ai का सबटाइटल टूल, जिसकी एक्यूरेसी 98% है। 30 से ज्यादा लैंग्वेजेस में आप डब और सबटाइटल कर सकते हैं। और ये एक इंडियन स्टार्टअप है जहां अब ये कमाल का ऑफर लेके आया है,
ऑफर ऐसा निकाल दिया धमाकेदार तबाही वाला।
जहां नया पे एज you go model एक संजीवनी की तरह काम करता है। अगर आपको एक मिनट का सबटाइटल बनाना है तो आपको एक क्रेडिट लगता है। क्रेडिट को आप यहाँ पॉइंट्स या कॉइन्स से डिनोट कर सकते हैं। अब 50 क्रेडिट्स आपको फ्री मिलेंगे हर महीने, यानी जैसे आपका डेटा प्लान जो डेढ़ जीबी का है, दिन खत्म होने के बाद अगर वो डेढ़ जीबी बच जाता है या खत्म हो जाता है तो अगले दिन फिर से डेढ़ जीबी ही मिलेगा। वैसे ही हर महीने आपको 50 क्रेडिट्स की लिमिट फ्री मिलेगी, यानी 50 मिनट के कंटेंट का सबटाइटल तो ऐसे ही बन जाएगा। और मैक्सिमम कंटेंट जो होते हैं वो 8 मिनट से 15 मिनट के बीच में वेरी करते हैं मेजरली यूट्यूबर्स के। और अगर आपके क्रेडिट्स खत्म हो जाते हैं तो मिनिमम 10 रुपए तक के आप क्रेडिट्स ले सकते हैं, यानी जितनी आपको जरूरत उतना ही आप पैसा खर्च करें। ये है इनका फ्लेक्सी ऑफर जो अभी चल रहा है।
मगर कब तक चलेगा इसकी गारंटी नहीं है।
वैसे लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दी है, और COUPON CODE का इस्तेमाल करोगे तो भैया और डिस्काउंट, मजे करो। लेकिन मजे से याद आया, थ्री डी में अगर कंटेंट देखना चाहते हो, मतलब उसके लिए तो बनाना भी पड़ेगा, और थ्री डी एसेट्स बनाने के लिए सबसे बेहतरीन AI टूल अभी है Meshy AI। जो लोग थ्री डी में कंटेंट बनाते हैं या थ्री डी गेम एसेट्स बना के पैसा कमाना चाहते हैं, उनके लिए ये AI टूल है। थ्री डी आर्टिस्ट इसका अभी बहुत इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन इसके लिए भी आपको ज्वाइन करनी पड़ेगी वेट लिस्ट, और डिस्कॉर्ड पे ही ये काम करता है। वैसे अगर आप थ्री डी मॉडलिंग में इंटरेस्टेड हैं तो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। टॉप 1 पे हम सभी का फेवरेट, लोग ट्वीट कर रहे हैं रेडिट पे, नहीं ट्वीट कर रहे हैं ट्विटर पे, और सब रेडिट कर रहे हैं रेडिट पे कि bye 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 Photoshop. और पहले बता दूं ये टूल आया नहीं है और इसका बज़ इतना क्रिएट हो चुका है कि मेरे भी हाथ जरा कपकपा रहे हैं इसको यूज करने के लिए। इस टूल का नाम है ड्रैगन AI। जो लोग कह रहे थे कि जून में लॉन्च हो जाएगा, जून बस खत्म होने ही वाला है मुझे लग रहा है। और जब ये आएगा तो भाई कुछ मत सोचना, पहले तो अगर वेट लिस्ट पे आएगा तो इसे ज्वाइन कर लेना। आपके जितने भी फोटो एडिटिंग के काम है ना, वो आधे नहीं 90% खत्म हो जाएंगे, क्योंकि ये इकलौता टूल है जो इतने सालों बाद जीपीटी के बाद एक नए AI मॉडल पे आ रहा है, इसलिए इतना ज्यादा बज है। और इस ड्रैग गैन का जो मतलब है वो है डीप लर्निंग का powerful algorithm generative adversarial network, जो इतनी कटिंग एज टेक्नोलॉजी है और रियलिस्टिक इमेज प्रोवाइड करने के लिए जानी जाती है। यानी जो भी आपकी रियल फोटोज हैं उनके साइज, उनके एंगल्स, उनकी बाउंड्रीज सब कुछ सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप होगा। शेर का मुंह बंद करना है, खोलना है, किसी की मुस्कुराहट बढ़ानी है या घटानी है, किसी का स्टांस चेंज करना है या किसी का स्टेप चेंज करना है, सब कुछ मुमकिन है। वैसे ये टूल्स तो थे ही कमाल, लेकिन नौ और टूल्स मैंने बताए अपनी लेफ्ट वाली वीडियो में और राइट वाली वीडियो में कैसे पंद्रह साल के बच्चे भी आज मिलियनेयर्स की लिस्ट में शामिल हो जाते हैं, कुछ ना होके भी। वो वीडियो जरूर देखिएगा। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बी बिजी।